पवन मुक्तासन और इस तरह से मोड के भी रख सकते हैं अब श्वास को अंदर खीशते हुए अपनी नीज को इस तरह से फिंगर्स को लॉक करते हुए शिन बोन से पकड़ते हुए अंदर की और खीचना है प्रैस करना है और श्वास को बाहर की और छोड़ देना है गुजदे रुखने के बाद आपको फिर से श्वास लेना है और फिर अपनी गर्दन को इस तरह से उठाते हुए या तो चिन या फिर आपको अपना फॉरहेड लगाना है फिर श्वास लेंगे और धीर इस श्वास को छोड़ते हुए वापिस अपनी स्थीति में अब बताते हैं कि जिनको नी पेन है नी पेन में आपको यहां से नहीं फिंगर लॉग करना है यहां से नहीं पकड़ना है नी पेन वालों को अपनी लेग्स को L शेप में रखना है 90 डिगरी के एंगल में और नीजे से फिंगर लॉक करते हुए इस तरह से प्रैस करना है उनको ज्यादा नी बिल्कुल अंदर बिल्कुल मोरने नहीं है ऐल शेप से बाहर नहीं जाना है इस तरह से रखते हुए सेंगों सकते हैं अगर आपको सबाइकल है तो आपको गर्दन नहीं उठानी है नीच एचय रखना है नहीं है आपको सबाइब कि नॉ रेंहें है यह कोई शोल्डर में नहीं है तो आप गर्दन को इस तरह से उठा सकते हैं जितना हो सके आपको होड़ रखना है दर सेकेंड वी सेकेंड तीस सेकेंड एक मिनट तक भी आप आसन को होड़ रख सकते हैं और आराम से उठके आप लोग बैट जाएं आ ये है पवन्मुकत असन बहुत उसे हैं बस आपको अपनी नी और शोल्डर-पएन उनको ए ध्यान रखना है परमुकत आसन करने। बहुत से लाब हैं जैसे कि यह आसन आपके लंग्स को काफी हल्दी रखता है काफी इंब्रूब करता है लंग की कैपिसिटी को इस आसन को करने से आपकी पाचन क्रिया में काफी सुधार आता है काफी मंदद मिलती है पेट में अगर कोई एक्स्ट्रा गैस बनी हुई है बा इससे और तनाव अगर आपके लेक्स वगेरा कंदे में थकावन है तो वह भी थकावट भी दूर होती है पेट से जूड़ी सारी बिमारियों को यह ठीक करता है जैसे सब्सक्राइब कोंसिक्राइब यह फ paternity Indian एयर विल्टी और इस ऐस stupid को लचीला बनाता है अब कि अक्रिक्रींस को फ्रीष गौर्वें को ने Cons confir यह जैता है । Hum jud is यानि कि एक गर्भवश्था में भी पूरी सारी बिमारियों को दूर करता है इस आसन से आपके pancreas और stomach को सही तरीके से काम करने की ताकत मिलती है और सक्रिय होते हैं आतको भी बहुत सी बिमारियों से दूर रखता है इस आसन को करने से hormonal imbalance भी ठीक होता है जिसे PCOD में आपको लगदायक है पेइन ज्यादा होता है उन दिरों में तो भी आसन बहुत अच्छा है उस condition में आप उनके साथ करेंगे तो आप अच्छे से इस आसन को कर पाएंगे ज्यादा घुटनों के जोड़ों का pain है या गटिया है तो इस आसन को avoid करना है periods के time पर इस आसन को नहीं करना है बट उससे पहले और बाद में कर सकते हैं pregnant woman को भी ये आसन नहीं करना है